हेलो ख्रांट्स नमश्कार मैं आज आपको अदाने वाला हूँ कि आप अपने कंप्यूटर की स्पीट कैसे बढ़ा सकते हैं तो इसके लिए आपको बार बार रिफ्रेस्ट करने की जरूरत नहीं है पर बट यह कंप्यूटर के लिए ताज़ी की जरूरत होती है इसलिए से जरूरत पढ़ती है बार बार तो दोस्तों अधि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लेज सब्सक्राइब कर लिजिए और लाइक कमेंट जरूर करिएगा वीडियो पे और यहादि आपको अपने कंप्यूटर की स्पीड बढ़ानी है चा कि परसिंटेज टेम्प लिखना पड़ेगा अधि यह कमांड होती है प्रचत टेम्प प्रचत प्रचत पिर ओके कर दीजिए जितने भी खराब फाइल्स जो की सिर्फ जगे लिए हुए हैं और काम के नहीं है उनको आप डिलेट कर दीजिए ठीक यह सारी डिलेट्स हो जाएंगी यह जो बची है उनको स्किप कर दिजिए और फिर वार अब यह स्किप जितनी नहीं होती है उनको स्किप कर देना है प्र इसके बा데 को दूसरी केमानए दाता हूं कि आप कैसे दूसरी केमाण open करेंगे यह 100% हो गई यह दूसरी है window plus R से ही run command में जाएंगे और prefix लिखेंगे prefix एक command होती है ठीक और उसको भी ok करेंगे आप आप इसे control A से select कर दीजिए right click करके delete कर दीजिए जितनी भी delete हो जाती है तो ठीक है और नहीं तो skip कर दीजिए आप ठीक है दोस्तों आपने इतना कर दिया देखिए recycle win में वो सारी files आ गई होंगी win को भी control A से select करके delete कर दीजिए आप ठीक ताकि यह दुवारा restore ना हो सकी और यह महीने में एक बार करते रहिए और फिर this PC में जाके आप अपनी drives को clean कर दीजिए right इस पर right click करना है आपको इसके बाद properties में जाना है और फिर disk cleanup करना है और यह जितने भी files हैं सभी को select करके clean up system files कर देना है थोड़ टाइम में रूल लगेगा दोस्तों लेकिन बहुत अच्छे इस तरह के से आपकी computer की speed बढ़ जाएगी आप किसी भी दुकान में जाएंगे तो वो 150 लपाइल लेगा आपसे और यही चीज़ वो भी करेगे तो दोस्तों यह YouTube में आप हमारे इस चैनल को subscribe करिए और इस तरह की बहुत सारी वीडियोज देखिए आप अब आप को हम दिखाते हैं इसके आगे की process अभी वीडियो समापत नहीं हुआ है लाज तक देखिएगा यह तोड़ा time process ले रहा है यह देखिए यह जितनी भी files है select करके ok कर दीजिए यह are you sure you want to permanently delete this file पलब इन files में जो भी खराबिया हैं को आप हमेशा ले डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट files कर दीजिए आप clean up tribe local disk c यह जो हमारी drive c है वो पूरी तरह से clean हो रही है जब जितने भी इसमें विभालतू की जब जो काम के नहीं है documents वो सारी recycling में चली जाती है ठीक है दोस्तों और इसके बाद आपको ok कर देना है फिर इसी तरह second वाली tribe को भी करना है disk cleanup में जाएं और यह clean up system files कर दीजिए और ok कर दीजिए delete files और फिर ok कर दीजिए इसी तरह तीसरी file को भी करनी है clean up system files ok delete files और यह ok कर दीजिए लग आपके computer की speed हुआ ही जो शुरू में आपने नई खरीदी थी वही speed हो जाती है तो दोस्तों यहीं दुकंदार करके आप से 150 पैंट क्याल लेते हैं तो दोस्तों इस सबसे बैसने के लिए आप हमारे इस वीडियो को देखें कर आपको इस वीडियो पसंद आया हो और आप इसे आज माईए फिर इसकी वाद आप हमारे इस वीडियो को लाइक करिए कमेंट करिए और जो भी समस्चिया हो वो बताइए हम उस पर वीडियो बनाएंगे आपके लिए और थेंक्यों दोस्तों सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फ्री सब्सक्राइब है